Hello all of you, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ बढ़िया होगा। तो welcome back to 11M 2 IIM। Actually हमारा जो प्रीवियस जो, अ, LR की जो SNAP CMAT लेवल जो क्लासेस थी, शॉर्टकट ट्रिक्स जो थी, वो सारा उम्मीद करता हूँ कि आपने क्लियर करा होगा। और आज के जो भी क्लासेस हैं ये भी LR के ही हैं, और LR के इसमें जो भी स्लॉट 3 में snap के स्लॉट, स्लॉट 3 में जो 23 दिसंबर को होने वाला है, उसमें जितने टाइप के जो क्वेश्चंस आएंगे, जो उम्मीद कर सकते हैं, उस टाइप के मैक्सिमम क्वेश्चन को हमने कवर करा है। ठीक है, मैक्सिमम क्वेश्चन को हमने कवर करा है। तो आप बने रहिए मेरे साथ, इस वीडियो को पूरी तरह आप देखिए, पूरे क्लास को आप अटेंड करें, और उसके बाद then आप समझ सकते हो कि किस टाइप के क्वेश्चंस को हमने इसमें क्लियर करा है। ओके, तो चलिए आज के <clears throat> पहले क्वेश्चन को हम लोग क्लियर करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्लॉक से है। ये जो भी मैं आपको बता रहा हूँ, जो क्वेश्चन अभी मैं सॉल्व करा रहा हूँ, actually not only for SNAP exam, is also for a government type exams like a banks, uh, bank clerk and etc. Sometime in a SSC exams. So also useful for all, uh, government exams. Okay, so आपको जो है कि इस टाइप के, uh, क्वेश्चन को क्लियर करने के लिए, जो क्लॉक के जो क्वेश्चन हैं इसको क्लियर करने के लिए आपको क्या करना है कि एक बहुत ही आसान फार्मूला होता है, उसका आपको हमेशा रिमेम्बर रखना है। तो वो फार्मूला आपका ये है, आप देख पा रहे हो, thirty H minus eleven by two M. H means, H का यहाँ पे काम है आवर का, ठीक है, एच का काम यहाँ पे आवर का है। ओके, और हमारा जो एम है वो हमको दर्शाता है मिनट्स का, मिनट का। आप समझ पा रहे हो कि ये एच और एम और ये जो फार्मूला है ये किस तरह यूजफुल होगा। इसको यूजफुल बनाने के लिए पहले एक क्वेश्चन को आपको समझना जरूरी है। क्वेश्चन ये है कि आपको डिग्री फाइंड करनी है, तो उस डिग्री को फाइंड करने के लिए आपको करना है क्या है कि आपको find the degree आप इसको डिग्री एंगल भी कह सकते हो, ठीक है, मतलब डिग्री एंगल के अकॉर्डिंग आप फाइंड कर सकते हो। तो आप ऐसा कह लो कि find the degree angle minute and hand या hour hand, hour hand of clock. मतलब कहने का मतलब कि आप मिनट हैंड या आवर हैंड, आप दोनों कुछ भी कह लो, क्लॉक का करना है। मतलब कंडीशन ये अप्लाई करना है आपको कि वो क्वेश्चन किए हैं कि आपको जैसे ये दिया हुआ है टेन थर्टी, ठीक है, ए एम, तो आपको बताना है कि एक नॉर्मल क्लॉक में, ऐसा समझो आपको बताना ये है कि एक नॉर्मल क्लॉक में, ठीक है, नॉर्मल क्लॉक में जो ऐसे है, नॉर्मल क्लॉक में ऐसे समझो ये ट्वेल्व है, ये सिक्स है, ये नाइन, ये थ्री, ठीक है, ट्वेल्व थर्टी ए एम बोल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो स्मॉल, स्मॉल जो कांटा होगा, ठीक है, वो कुछ टेन और इलेवन के बिटवीन होगा, ठीक है, ऐसा ही होगा। और ये थर्टी पे है तो ये सिक्स पे होगा, जो लंबी वाली सुई होगी वो सिक्स पे होगी। सिक्स का मतलब यही होता है ना थर्टी, ठीक है। तो वो पूछ रहा है कि ये इन दोनों के बीच का जो एंगल बन रहा है, आप समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो, इन दोनों के बीच का जो एंगल बन रहा है और इनका ये बीच का जो एंगल का डिग्री है, ठीक है, उसको हमें फाइंड करनी है। ये जो है ना, ये हमें फाइंड करनी है और एंगल का जो डिग्री है वो हमें फाइंड करनी है। क्वेश्चन के थ्रू यही हमें एनालाइज करनी है, इसका आंसर निकालना है। उसको फाइंड करने का सिंपल फार्मूला ये है, जो हर एग्जाम में, हर टाइप के एग्जाम में जहां भी क्लॉक के क्वेश्चंस आएंगे, आपको इस टाइप के जो भी क्वेश्चंस आएंगे वहां पे आपको यही फार्मूला अप्लाई करना है। सिंपल है, आपको करना क्या है, सिंपली आपको करना क्या है, थर्टी इंटू आवर, मैंने एच को आपको बताया कि आवर होगा, तो यहाँ पे आपको टेन से मल्टीप्लाई कर देनी है और माइनस इलेवन बाई टू तो होगा ही, इलेवन बाई टू तो होगा ही, और मिनट को आपको थर्टी से ये कर देना है, ठीक है, मिनट की जगह पे मिनट, आवर की जगह पे आवर। समझ में आ रहा है? बस ये क्वेश्चन को आपको ऐसे ही सॉल्व करना है और सिंपली इसी फार्मूला पे आपको इसको रख के और आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। और ये देखो, ये हो जाएगा हमारा three hundred minus eleven into fifteen, one sixty five, third, three hundred minus one sixty five is equal to five और ये हो जाएगा थ्री एंड वन। मतलब ये बीच की जो ये बनने वाली जो एंगल है ना, ये 135 डिग्री की है, समझ रहे हो। ये हमारा क्वेश्चन का आंसर हुआ। समझ में आ रहा है कि क्लॉक के क्वेश्चंस इस टाइप के अगर आएंगे तो आपको कैसे निकालना है। तो मैं आपको बस ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, और आवर तो आपको पता ही है और मिनट आपको पता ही है। जैसे भी कोई भी क्वेश्चन दो उसको आप यहाँ पे डाल लो और क्लॉक का आपका आंसर निकल जाएगा। ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे भी हार्ड नहीं है लेकिन ट्रिकी बहुत है। हार्ड तो नहीं कह सकते हो क्योंकि देखो snap, सीमैट और ये सब एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो हार्ड नहीं होते हैं, ट्रिकी होते हैं, आपको बस समझना रहता है। तो आपको समझने में फोकस करना है, मैक्सिमम क्वेश्चन को अटेंड करना है, ठीक है। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, मिसिंग नंबर को फाइंड करनी है। सिंपल मिसिंग नंबर को फाइंड करने का तरीका आपको बताना है कि मिसिंग नंबर को आप कैसे फाइंड कर सकते हो। देखो इसका इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत टाइप के आते हैं, आपको लॉजिकली आपको सॉल्व करना रहता है, ठीक है, बात समझ रहे हो। तो ये हमारा क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है, थोड़ा ये क्वेश्चन जो है माइंड से है, माइंड गेम है, थोड़ा सा आप इसको समझ के बनाना। मैं पहले ही इतला कर रहा हूँ, पहले आप इस क्वेश्चन को ढंग से समझ लेना कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करने हैं, ठीक है। क्योंकि इस क्वेश्चन में जो है कुछ ऐसा पॉइंट आपको दिया हुआ है जो आपको बताएगा कि ये ऐसा इसका आंसर ये होगा, बट वो होगा नहीं, ठीक है। देन ये देखो, ये जो मिसिंग नंबर है इसको फाइंड करनी है। हमारा ऑप्शन ए ये है, ऑप्शन मैं इस पे दे दे रहा हूँ क्योंकि देना ज़्यादा ज़रूरी है, 280, ठीक है। ऑप्शन बी हमारा है 362, सी हमारा ऑप्शन है 382 और डी हमारा ऑप्शन है 303, ठीक है। और आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्वेश्चन को आप एक बार देख लो स्क्रीन पे, उसके बाद मैं इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। पहले आप क्वेश्चन को देखो और मैं ये भी बताऊंगा कि मैक्सिमम लोग इस टाइप के क्वेश्चन में क्या, कौन सा ऐसा एक छोटा सा माइनर मिस्टेक है जिसको कर जाते हैं और हमारा एक नंबर दो नंबर ऐसे ही चला जाता है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, आपको बस ट्रिक को जो है वो दिमाग में रखना है। तो उम्मीद करता हूँ आपने बनाया होगा। तो ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो सबसे पहले किसने किसने क्या मिसिंग इसमें किया होगा उसको पहले क्लियर करते हैं, देन इसके बाद इस क्वेश्चन को समझेंगे कि इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया है हमने, ठीक है। बहुतों का आंसर जो है, बहुतों का आंसर ये आया होगा 302। उन्होंने कहा होगा कि सर आपका जो है ऑप्शन उसमें 302 तो है ही नहीं, इट्स मीन कि आपका जो आपने ये जो ऑप्शंस दिए हैं ये गलत है।
हो सकता है बहुतों ने ऐसा कहा होगा कि ये क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो गलत है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन का ऑप्शन जो है वो 100% सही है। बस आपने जो पॉइंट मिसिंग करा है वो बनाने का तरीका गलत रहा है। आपने क्या करा है मैं बता रहा हूँ आपको। सीधा सीधी ये दिख रहा होगा कि 102 है, इसको मैंने चेंज करा तो 201 हो गया, 09 को चेंज करा तो ये 90 हो गया। सेम चीज आपने यहाँ पे अप्लाई करा होगा, 203 को आपने चेंज करा और इसको आपने लिख दिया 302, जो कि ऑप्शंस में है नहीं, ऑप्शन में 303 है। ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है। एक्चुअली क्वेश्चन ये है कि आपको ये तीनों का प्लस करना है, इन तीनों का प्लस करना है और जो रिजल्ट है वो आपको लिखना है। आप ऐड करके चेक कर लो, 102 प्लस 90 प्लस 09, ये आपका होता है 201। सी ना, आपको यहाँ पे भी अप्लाई करना है वही चीज़, three zero sorry two zero three plus seven zero और प्लस सेवन, ये हमारा होता है 280। तो आंसर इज ए, ये आपका 100% सही है। तो आप समझ पा रहे हो कि आपने क्या गलती करा है इस क्वेश्चन में, समझ रहे हो? तो इस टाइप के क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा लॉजिकली समझना है, दो तीन रास्ते को आपको ढूंढना है, चेक करना है, क्रॉस चेक करना है कि हाँ क्या ये ऐसे पॉसिबल है। अगर ऐसे पॉसिबल है देन आप समझ लो कि इसका कोई अनदर रास्ता होगा। अब करते हैं अगला क्वेश्चन, ये भी मिसिंग पॉइंट का ही क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है, सिंपली ये क्वेश्चन जो है ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी है। ओके, ज़्यादा इजी तो नहीं बोलूँगा लेकिन थोड़ा सा इजी है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर देना, अगर आपको बने रहना है चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना, बाकी एज ऑलवेज। ओके, हमारा ऐसे ही रेगुलर क्लासेस आते रहेंगे। और जैन से हमारा न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है फॉर कैट, तो जो स्टूडेंट फिर से कैट करना चाहते हैं देन फ्री ऑफ कॉस्ट आप हमारे चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। इस बार हमारा फुल टू कोर्स होगा, हमारा, अ, वी ए आर सी की भी क्लासेस जो हैं वो भी बहुत जल्द हम जो हैं कैट में अप्लाई करने वाले हैं, कैट के जो न्यू बैचेस होंगे उसमें। ओके, तो क्वेश्चन आपका ये है कि इसमें मिसिंग पॉइंट आपको निकालनी है और क्वेश्चन हमारा ये दिया हुआ है 52, 43, 34, 25, हम्म, 42 33 मिसिंग नंबर ये है, इसको आपको फाइंड करनी है। 1545 मिसिंग नंबर ये है, आपको फाइंड करनी है इस नंबर को। 2718 ये मिसिंग है, इसको फाइंड करना है। 45 36 एंड 27। ओके, तो आपके पास मिसिंग पॉइंट है ये तीन, इनको आपको फाइंड करना है। कैसे करोगे? एक मिनट खुद से ट्राई करो, नहीं हो रहा है देन मैं समझा रहा हूँ। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन ही बड़ा ही सिंपल है, सिंपल, सॉरी सिंपल लॉजिक यूज कर रहा है। आप फर्स्ट लाइन को आप देखो, यहाँ पे फर्स्ट लाइन पे आप थोड़ा सा ध्यान दो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, 52 से 43 के बीच में माइनस नाइन हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ से 34 पे आपको फिर माइनस नाइन हुआ है, देन यहाँ से फिर से आपको माइनस नाइन हुआ है। ओके, समझ पा रहे हो? जब ऊपर वाले लाइन में आपको minus nine minus nine minus nine दिख रही है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ से 42 टू 33 तक आपको फिर से माइनस नाइन दिखेगा। इट्स मीन कि यहाँ से यहाँ तक का जो होगा वो भी माइनस नाइन होगा। ओके, और यहाँ से यहाँ तक का होगा वो भी माइनस नाइन होगा। इट्स मीन कि ये जो पॉइंट है ये हो जाएगा हमारा 24, 33 माइनस नाइन इज 24, तो हमारा पहला मिल गया 24। ओके, दूसरा आप देखो, दूसरा भी सेम वही माइनस नाइन ही हो रहा है, minus nine minus nine and minus nine, ठीक है। तो हमारा दूसरा मिला, क्या मिला वो 36। और थर्ड में भी सेम वही लॉजिक अप्लाई हो रहा है, देख रहे हो आप, minus nine minus nine minus nine. तो हमारा लास्ट कौन सा मिला, फोर्टी सॉरी फिफ्टी फोर। तो ये हमारा आंसर हुआ। समझ पा रहे हो? क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आया? तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको क्लियर करने हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या है वो। क्वेश्चन अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, एक बार और रिपीट मोड पे इस क्वेश्चन को देखो, अगर फिर भी समझ में ना आए देन आप क्या करो कि मुझे कमेंट करो, चैनल जो है टेलीग्राम पे उसको ज्वाइन करो, एंड देन उसके बाद मेरे से कंसल्ट करो, I will help you. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्वेश्चन ये भी काफ़ी आसान है, ऐसा कह सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी है। क्वेश्चन सारे आसान ही होते हैं, सारे इजी क्वेश्चन ही होते हैं, बस ट्रिकी होते हैं जो मैं बार बार आपको समझा रहा हूँ। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं हमारे previous, previous year cat, sorry cat बोल रहा हूँ मैं, snap के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, कुछ एनमैट के हैं, कुछ सीमैट के हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं हमने निकाल रखा है। ठीक है, ये टू बी, ये मिसिंग नंबर है, और ये हो जाएगा आपको फाइव ए, ये थ्री ए, ये फोर्टी फाइव ए, और ये हो जाएगा आपका fifteen A, sorry fifteen B, ये फिफ्टीन बी है। ओके, तो आपको इसको क्लियर करने हैं। आई एम सॉरी, इस क्वेश्चन को एक बार देखो आप, ऐसे ही रहने देते हैं, फिफ्टीन बी, इसको क्लियर करो। तो आपका है four C, four C, twenty eight, twenty eight A और सेवन सी, ठीक है, two B, missing number five A, three A, forty five A और फिफ्टीन बी। क्वेश्चन को सॉल्व करो एक मिनट के लिए, फिर मैं इसका आपको आंसर बताता हूँ तरीका। होप आप फाइंड कर पा रहे होगे। आंसर बता दूँ आपको, इसका आंसर होगा ten A is the right answer. How it is possible? तो आप देखो, पहले आप सबसे लास्ट लाइन को आप थोड़ा सा नोटिस करो, ठीक है, लास्ट लाइन को आप थोड़ा सा नोटिस करो। Fifteen into three forty five A, ठीक है, fifteen into three is forty five A, समझ पा रहे हो, forty five A, okay, forty five, forty five A, fifteen into three is forty five A. यहाँ पे आप देखो seven into four is twenty eight A, seven into eight is twenty eight A, okay. अब आपको इसका निकालना है, तो पहले तो हमारा तो पता चल गया कि टू इंटू फाइव यहाँ तो टेन होगा ही टेन, ओके। अब हमारा फाइंड करना है कि यहाँ पे ए होगा, बी होगा या सी होगा। सिंपल, ए होगा, बी होगा या सी होगा। सिंपल हमें करना क्या है कि आपको लॉजिकली ये देखना है, यहाँ पे देखो, यहाँ से आप वो फाइंड कर सकते हो।
ए इंटू बी आपने जब करा तो यहाँ पे फाइंड हुआ ए, ये आपको दिख रहा है ए। वैसे ही यहाँ पे भी आप बी इंटू ए करोगे तो यहाँ भी आपको ए ही मिलेगा ना। वो आप ए इंटू बी करो या बी इंटू ए करो, आना तो उतना ही है, उतना ही है जो आंसर इधर से आए चाहे इधर से आए। बात समझ रहे हो? तो हमारा टेन ए, समझ रहे हो? आंसर समझ में आ गया? क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वो क्वेश्चन करते हैं आपको। तो ये अल्फाबेट के क्वेश्चंस हैं, अल्फाबेटिक क्वेश्चंस हैं कुछ, जिसमें कुछ अल्फाबेट वर्ड्स जो हैं वो मिसिंग रहते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन हैं आपके। तो ये पहला क्वेश्चन आपका है कि which is the odd one. ये कैट वाले नहीं है, ये snap वाले ऑड वन है। तो आपके कुछ ऐसे दिए होंगे, इसमें आपको चेक करना है। तो ये है आपकी जेड एक्स ए वाई, ठीक है। B number B B L A M, ठीक है। C number K K U A M, sorry ये भी होगा। और डी ऑप्शन हमारे हैं L L S M M, okay. ये जो भी क्वेश्चन है ना बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हैं, ठीक है। जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूं ये सारे के सारे इनफ है, मतलब ये एक्सट्रीम लेवल क्वेश्चंस आपको जो कराया जा रहा है, ओके। तो आपको ऑड वन जो आउट है एक ऐसा, ऐसा आपको इसमें से निकालना है जो ये चारों में सिमिलर नहीं है। Then आपको फाइंड करना है वो कौन सा है। तो एक मिनट आप ट्राई करो, then उसके बाद इसका सॉल्यूशन, ओके। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, ये हार्ड क्वेश्चन में से नहीं है, ये काफ़ी सिंपल है, बस लॉजिक, ओके। Then इसका सॉल्यूशन निकालते हैं। देखो यहाँ पे जेड जेड, उसके बाद एक्स ए वाई, देख रहे हो, पहले एक्स फिर शुरू का आया फिर वाई, ठीक है। यहाँ पे देखो बी बी एल एम, यहाँ पे ए आया, यहाँ भी ए आया, यहाँ भी ए आया, ठीक है। एल एम, ठीक है, यहाँ पे के के यू ए भी, ये तीनों आपस में सिमिलर दिख रहे हैं। ये जो है इसमें सिमिलर आपको कुछ नहीं दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे लास्ट में दो वर्ड रिपीट करा है, पहले भी आपको दो वर्ड जो है वो भी रिपीट करा है और बीच में एक है। तो ये इससे होता है कि ये जो लास्ट वाला जो ऑप्शंस हैं ये इनके साथ सिमिलर नहीं है, देन ऑड वन जो है यही है, तो ये हमारा आंसर होगा। समझ पे आ रहे हो, बात आ रही है समझ में? ऑड वन की मतलब क्या होता है? जिन्होंने कैट करा होगा उनको तो पता है, जिन्होंने कैट नहीं करा है उसके लिए मैं बता दूं कि ऑड वन का मतलब वो होता है ऐसा वर्ड, ऐसा पार्ट और ऐसा, अ, ऐसा वर्ड या ऐसा क्या कह सकते हैं पैराग्राफ या लाइन जो तीनों मतलब चार ऑप्शन दिए हों चारों के साथ वो कंबाइंड नहीं होता हो, मतलब उस वर्ड का, उस, अ, नंबर का, उस, अ, पैसेज का या पैराग्राफ का कह सकते हो, वो तीनों से एकदम अलग ही मीनिंग उसका निकलता हो, उसको हम ऑड कहते हैं। ठीक है, ओके, समझ पा रहे हो? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो आपको होप मैं समझ पा रहा हूँ या मेरा ऐसा अनुमान लगा सकता हूँ कि आपको मज़ा आ रहा होगा इस टाइप के क्वेश्चन को क्लियर करने में। ठीक है, चलो एक अगला क्वेश्चन करते हैं, वो भी क्वेश्चन काफ़ी बेहतरीन है। तो वो क्वेश्चन इस है, ऐसा है, देखो, find the next term in the alphabet series. Okay, तो हमारा नेक्स्ट टर्म ऐसे फाइंड करना है आपको अल्फाबेट सीरीज में। तो वो अल्फाबेट सीरीज ऐसा दिया है टू जेड फाइव, ठीक है, seven Y seven, fourteen X nine, two three W eleven and lastly three four V one three. Okay, तो हमारा नेक्स्ट टर्म क्या होगा? हमारा ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस इन्होंने दिया है two seven U two four, B option four five U fifteen, C ये हमारे ऑप्शन है, ठीक है। आपको बताने हैं कि इसमें से नेक्स्ट वाले जो सीरीज हैं अल्फ़ाबेट के वो कौन से होंगे। एक मिनट खुद से ट्राई कर, ट्राई करें और देन उसके बाद हम लोग इसका आंसर क्लियर करेंगे। ओके, चलो तो करते हैं। फाइंड करना है आपको, सिंपल लॉजिक आपको ये लगाना है। ये देखो सिंपली है, सिंपली है आपको यहाँ पे देखो टू प्लस फाइव इज सेवन, ठीक है, तो हमारा अगला नंबर जो है वो सेवन आया। ओके, टू प्लस फाइव, ऐसे देखो टू प्लस फाइव इज सेवन, तो हमारा नेक्स्ट नंबर जो है वो सीरीज का सेवन आया। अब देखो सेवन प्लस सेवन इज फोर्टीन, तो सेवन प्लस सेवन हमने करा तो इज फोर्टीन आया, यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। सेवन प्लस सेवन हमने करा, सेवन प्लस सेवन हमने करा तो फोर्टीन आया। Fourteen plus nine, fourteen plus nine is two three, तो हमारा अगला जो है वो टू थ्री आया। ओके, ये टू थ्री आया नेक्स्ट नंबर। अब देखो two three, twenty three plus eleven is twenty four, देख पा रहे हो, सॉरी थर्टी फोर, थर्टी फोर हुआ। अब देखो आप यहाँ पे, यहाँ पे thirty four plus thirty four plus thirteen is forty seven. तो पहला तो हमें पता चल गया कि ये इसका एक जो है फोर्टी सेवन होगा, तो ये दोनों ऑप्शन तो ऐसे भी खत्म हो गए हमारे बचे ये, ठीक है। अब देखो ये देखो Z Y X W V, मतलब हमारा एक पता चल गया कि यू होगा, बीच में यू होगा, सिंपल है, समझ पा रहे हो, यू हमारा होगा, समझ रहे हो। अब देखो यू हमारा होगा। अब इसमें एक चीज नोटिस करो कि अब इन दोनों ऑप्शन में से अगला कौन सा होगा। ये देखो ये फाइव है, odd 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 odd, और अगला ऑड नंबर हमारा फिफ्टीन होता है। इट्स मीन कि answer is C, this is our answer. ये आंसर इसका होगा फोर्टी सेवन क्यू फिफ्टीन, समझ रहे हो। ये नोटिस करा आपने, करा नोटिस आपने, मजा आया ऐसे क्वेश्चन में, मजा आ रहा है, बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आपको क्लियर करने हैं। ओके, चलो अगला क्वेश्चन करते हैं।
वो भी अल्फ़ाबेट की ही क्वेश्चंस हैं, तो उसको, उस क्वेश्चन को क्लियर करते हैं। लाइक अ क्वेश्चन दिया हुआ है, एक कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आप इसको कह सकते हो, M A C H I N E, ये क्वेश्चन है और इसको कोड कराया इन्होंने 19 7 9 14 15 20 और 11 से, ठीक है। और ये पूछ रहे हैं कि डी ए एन जी ई और आर, इसको आप कैसे कोड करोगे, कौन से नंबर से आप कोड करोगे। ओके, ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस हैं 10 7 21 13 18 24। बी ऑप्शंस हैं आपके 10 7 20 30 11 24। सी सी आपके ऑप्शंस हैं 11 9 2 30 10 24 और डी आपके ऑप्शन हैं 10 20 7 13 11 24। ओके, ये आपके ऑप्शंस हैं। एक मिनट खुद से ट्राई करो और फिर क्लियर करते हैं इस क्वेश्चन को। ओके, तो होप मैं उम्मीद करता हूँ आपको 11M 2 IIM में आपको मज़ा आ रहा होगा, आपको क्वेश्चंस जो भी हैं वो सारे समझ में आ रहे होंगे। ऐसे ही क्वेश्चन के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहो और लाइक करते रहो, और अपडेट जो भी वीडियोस के अपडेट चाहिए उसके लिए आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन आप दबा दो, ठीक है। ये हमारा चैनल का एक छोटा सा प्रमोशन था, बाकी आपकी मर्जी। सो, इस क्वेश्चन को क्लियर करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन का आंसर कैसे निकलेगा, ये कोडिंग डिकोडिंग वाले जो क्वेश्चंस हैं इसको कैसे क्लियर करते हैं। सिंपली आप समझो, यहाँ पे हमें देखना है कि सिमिलर वर्ड कौन-कौन से हैं। तो हमारा सिमिलर वर्ड यहाँ पे दिख रहा है ए, ठीक है, एक ई दिख रहा है हमें, एन दिख रहा है, और कोई तो दिख नहीं रहा है, और कोई नहीं दिख रहा है। सिंपली अब आपको देखना क्या है कि ए को कैसे कोडिंग किया गया है। ए सेवन, तो ए तो सेवन होना ही होना है, वो तो फिक्स है।
एन को कैसे करा है इन्होंने, एन को इन्होंने नाइन से करा है, ठीक है। ई को इन्होंने कैसे करा है, तो ई को इन्होंने करा है किससे, लास्ट है ना ई इलेवन, तो इन्होंने करा है इलेवन। अब आपको देखना है कि ऐसे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, टेन तो हमारा दिख रहा है, टेन तो हम नहीं कहेंगे अभी, अभी तो टेन अपन, सॉरी टेन तो अपन बोल नहीं सकता है। तो कहने का मतलब ये देखो सेवन, सेवन तो एक दिख गया, सेवन के बाद आना चाहिए नाइन, जो कि इसमें नाइन दिख नहीं रही है, ठीक है। सेवन के बाद आना चाहिए नाइन, जो कि हमें नाइन दिख नहीं रही है, सॉरी सॉरी ये ट्वेंटी होगा, एन है ना, ये ट्वेंटी है, आई एम सॉरी ट्वेंटी है, हाँ ट्वेंटी दिखनी चाहिए, यहाँ पे ट्वेंटी वन है, मतलब ये तो ऐसे भी ख़त्म, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन में आप देखो टेन है, सेवन हमें दिख गई, ठीक है, ट्वेंटी, ट्वेंटी हमें दिख गया, ठीक है। जी का हमें पता नहीं, जी का हमें पता नहीं, थर्टीन इलेवन, लास्ट में हमें इलेवन दिख रहा है, सेकेंड थर्ड पे इलेवन दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, मतलब इसको लेके चल सकते हैं। सेकेंड वाले में देखो इलेवन ये बोल रहे हैं आगे, मतलब अगर ई यहाँ पे है ही नहीं तो ये तो ऐसे भी ख़त्म। अब देखो यहाँ पे टेन ट्वेंटी, ट्वेंटी यहाँ पे बोल रहा है, जो कि पॉसिबिलिटी नहीं दिख रही है ये, तो ये भी गलत, मतलब ये हमारा आंसर सही हो गया। बात समझ रहे हो, इस क्लियर। तो ऐसे आप डिकोडिंग कोडिंग का आप क्लियर कर सकते हो, समझ रहे हो। सो नाउ और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी बेहतरीन है। इसके बाद ये सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद अपन एक लास्ट क्वेश्चन करेगा, उसके बाद आज के लिए इनफ है इतना, फिर नेक्स्ट क्लास में फिर से न्यू सेशन के साथ न्यू क्लासेस, ओके। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, देखो क्या दिया इन्होंने, ए एफ के एच एम आर टी और वाई, ये मिसिंग है। यहाँ पे पूछ रहा है कि ऐसे मिसिंग पे आप कौन सा मतलब वर्ड को डाला जाएगा कि हमारे जो क्वेश्चन सॉल्व हो। एक मिनट खुद से ट्राई करें, देन उसके बाद आंसर देखते हैं। ओके, सिंपल क्वेश्चन है, इजी है, ट्रिकी है। हर क्वेश्चन इसमें जो भी कराया मैंने वो सारे के सारे ट्रिकी है, तो फोकस करो आप इस क्वेश्चन पे। हम्म, तो चलो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको तो सबसे पहले ए बी सी डी जो भी है वो याद होना चाहिए, ठीक है। ए बी सी डी जो भी है उसको याद होना चाहिए। तो सिंपली अगर आपको याद है तो आप उसको उंगलियों को गिन लो, अगर नहीं गिन पा रहे हो, वहाँ पे कैलकुलेट नहीं कर रहे हो, देन आप सिंपली आपका ये रहेगा कि आप किसी पेपर पे नोट डाउन करो। मैक्स टू मैक्स आपको 26 सेकेंड लगेंगे। तो देखो A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, done, X Y Z, ठीक है। यहाँ पे देखो ए हमारा ए है, ठीक है, ए के बाद हमारा एफ है। पॉइंट देखो कितने पॉइंट के बाद एफ आ रहा है हमारा, एक दो तीन चार पांचवें नंबर पे, ठीक है। एफ के बाद हमारा के आया है, एक दो तीन चार पाँच, फाइव फाइव का डिफरेंस है। एच देखो, एच यहाँ पे है, एच यहाँ पे है, उसके बाद एम कितने पर है, one two three four five, five का डिफरेंस है। देन एम के बाद आर आ रहा है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, सिंपल। अब देखो टी यहाँ पे है, इससे फाइव बैक जाना है, one two three four five, it's mean कि ओ इज आवर आंसर, तो इसका आंसर ओ होगा और ओ हमारा आंसर। बात समझ में आया, इज क्लियर। इस टाइप के लॉजिक आपको लगाने हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको आएंगे, समझ पा रहे हो, इस टाइप के क्वेश्चन आपको आएंगे। तो आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन ये है जो अभी मैं करा रहा हूँ, उसको क्लियर करते हैं। देखो ये भी कोडिंग और डिकोडिंग का ही क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है F A V O U R, जिसको कोड करा गया है E B U P T S पे, ठीक है, और D A G G E R C B F H D और लास्ट है S. I am so sorry, ये हाँ, तो ये है हमारा। इसको आपको कोडिंग करना है। कैसे करेंगे आप कोडिंग? सिंपल, मैंने लास्ट क्वेश्चन जैसे आपको समझाया था वैसे ही आप करना है। यहाँ पे एफ जो है ई हो जा रहा है, ठीक है, ए जो है बी हो जा रहा है, बी जो है यू हो जा रहा है, ओ जो है पी हो जा रहा है, यू जो है टी हो जा रहा है, आर जो है एस हो जा रहा है। ओके, आर जो है एस हो जा रहा है। ओके, आर जो है वो एस हो जा रहा है। डन। तो सिंपली आपको, आप देख रहे हो एक एक वर्ड जो है ना, एक एक वर्ड जो है ना वो आपके आगे निकल रहे हैं, प्लस हो रहे हैं। एक एक वर्डिंग जो है हमारी प्लस हो रही है, मतलब एफ के बाद नहीं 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 सॉरी, यहाँ पे देखो थोड़ा सा आप देखो, देखो, देखो यहाँ पे डिफरेंस। पहला वर्ड जो है एफ है तो उसका बैक वर्ड ई है। देखो ये थोड़ा सा ट्रिकी है, कंफ्यूजन देखो। पहला वर्ड जो एफ है तो इसका बैक वर्ड जो है वो ई है, ठीक है। इट्स मीन कि डी का जो बैक वर्ड होगा वो सी होगा, ठीक है। ए के बाद हमारा बी आता है, ये क्लियर है, तो ए के बाद यहाँ भी हम बी ही लिखेंगे मेंशन, ठीक है। यू है, यू के पहले, यू के पहले क्या होगा, जी के पहले एफ होता है, यहाँ पे एफ, समझ पा रहे हो? एक बढ़ रहा है एक घट रहा है, प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। या फिर माइनस प्लस माइनस प्लस, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके आते रहेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसा ही है, समझ रहे हो, देख लिए। अब पी है, पी में क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है। पहले जी डबल है, जी डबल है, ठीक है, एक मिनट।